Brought to you by Agilis Diagnostics जटका लगेगा आपको बता दे इस टूर्णामेंट की मेजबानी पाकिस्तान को मिली है वहीं दोनों देशों के बीच तनापूर संबंदों की वज़े से टीम इंडिया ने 2008 एशिया कप के बाद से पाकिस्तान का दौरा नहीं किया है ऐसे में अगर भारत पाकिस्तान नहीं जाता है तो पाकिस्तान के लिए मुसीबत और बढ़ जाएगी और भारते टीम के पाकिस्तान की आत्रा नहीं करने पर ये टूर्नामेंट हाइब्रेड मॉडल की तहत कराया जा सकता है हलाकिस से एक दिन पहले ही PCB चीफ मौसीन नक्वी ने जोर देकर कहा था कि अगर BCCI को कोई समस्या है तो उसे लिखित में देना होगा नक्वी ने कहा था कि PCB की और से हाइब्रेड मॉडल के बारे में बात नहीं की गई लेकिन वो इस पर बात करने के लिए तयार है अगर बात हाइब्रेड मॉडल पर बनती है तो भारत्य टीम चैंपियंस ट्रॉफी में अपने सभी मुकाबले संयुक्त अरब अमिराद यानि की UAE में खेल सकती है वहीं UAE के लावा शिलंका भी शॉट लिस्ट में हैं लेकिन ऐसा माना जा रहा कि पाकिस्तान से नजदीकी के कारण UAE इस रेस में सबसे आगे है आपको बता दें ICC चैंपियंस ट्रॉफी दो हजार पच्चिस में आठ टीमें भाग लेंगी जिन्हें चार चार के दो ग्रूप्स में बाटा जाएगा इसके बाद समी फाइनल और फाइनल होगा चैंपियंस ट्रॉफी में भारत के लावा अफगानिस्तान, आस्ट्रेलिया, बांगलादेश, इंगलेंड, न्यूजिलेंड, पाकिस्तान और साउथ अफरिका की टीमें हिस्सा लेंगी इस टूर्णामेंट के आयोजन में करीब 100 दिन बचे हैं मगर अब तक इसका स्केडूल घोचित नहीं हुआ है वैसे आज तक नहीं, अपनी रिपोर्ट में ये बात कही थी कि इस बात की संभावना बेहत कम है कि टीम इंडिया चैंपियन्स ट्रॉफी के लिए पाकिस्तान की यात्रा करेगी और अब जो खबर सामने आ रही, उससे ये बात साफ होती नजर आ रही कि भारतिय टीम पाकिस्तान नहीं जाएगी और जहां तक भारत की पाकिस्तान यात्रा का सवाल है, इस बारे में अंतिम फैसला सरकार करेगी वहीं पाकिस्तान को ऐसा लग रहा कि शायद कुछ बात बन जाए, पाकिस्तानी मीडिया, The Express Tribune के मताबिक ICC का एक प्रतिनी दिमंडल 10 से 12 नवंबर तक लाहौर पहुचेगा और हर एक तैयारियों का जाइजा भी लेगा, इसी दौरान 11 नवंबर को चैंपियन्स टॉफी का स्केडियूल घोशित किया जा सकता है ऐसा बताया जा रहा कि अगले साल फरवरी मार्च में चैंपियन्स टॉफी खेली जाएगी रिपोर्ट्स की माने तो इसका अगाज 19 फरवरी को होगा, जबकि फाइनल मुकाबला 9 मार्च को खेला जा सकता है अब क्योंकि भारतिय टीम पाकिस्तान का दोरा नहीं करेगी, ऐसे में हाइब्रेड मॉडल के अलाबा, पाकिस्तान के पास और कोई विकल्प नहीं है सालों बाद कोई बड़ा टूर्णामेंट पाकिस्तान में होने जा रहा, वहां के हालात को देखते हुए कई सालों तक पाकिस्तान में किसी भी तरह के मैच नहीं खेले गए थी पाकिस्तान खुद अपनी होम सीरी युएई आकर खेला करता था भारत में भी पाकिस्तान से आतंकी हमले और तनापूर्ट सम्मंदों की वज़स से दूरी बना ली है और यही वज़ा है कि भारतिय टीम पाकिस्तान का दौरा नहीं करेगी बिलो रेपोर्ट भारत तक